ओम हनुमते नमः। नमस्कार मित्रों, मैं अविरल त्रिवेदी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नेति। मित्रों, विशेष श्रृंखला के अंतर्गत आजकल हम ग्रहों की शुभ और अशुभ स्थिति के बारे में चर्चा कर रहे हैं। उसी श्रृंखला में आज बात करते हैं सूर्य की दसवें भाव में शुभ और अशुभ स्थिति की। जिन जातकों का सूर्य दसवें भाव में शुभ होता है, उनकी आर्थिक स्थिति अच्छी होती है। ऐसा जातक सरकारी नौकरी में उच्चाधिकारी होता है, वह हर तरह से साधन संपन्न होता है, वाहन सुख प्राप्त करता है और ऐश्वर्य पूर्ण जीवन जीता है। सूर्य दसवें भाव में अशुभ स्थिति में हो तो जातक बहुत ही शक्की स्वभाव का व सनकी होता है। सूर्य के दसवें भाव में यदि चंद्रमा भी हो तो जातक अल्पायु होता है। सूर्य दसवें भाव में और चंद्रमा पांचवें भाव में हो तो जातक का पुत्र रोगी होता है तथा जातक को तरह तरह से कष्ट देता है। जिन जातकों का सूर्य दसवें भाव में अशुभ हो उन जातकों को मां का आशीर्वाद प्रतिदिन लेना चाहिए। नीले वस्त्रों को कभी नहीं पहनना चाहिए। अपनी समस्या भी किसी से नहीं बतानी चाहिए। मांस मदिरा का प्रयोग बिल्कुल नहीं करना चाहिए। ऐसे जातक को गाय के दूध में गंगा जल मिलाकर उसे पीतल के बर्तन में डालकर रखना चाहिए। सिर पर हमेशा टोपी पहननी चाहिए। तीस दिन तक तांबे का सिक्का पानी में बहाना चाहिए। पीपल के नीचे घी का दीपक जलाना चाहिए और लाल बकरी का दूध बरगद की जड़ में चढ़ाना चाहिए। मित्रों, हमारे वीडियोज आपको कैसे लग रहे हैं? अगर अच्छे लग रहे हैं तो कृपया लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार, नमस्कार।